ओके स्टूडेंट्स तो मैं आप लोगों को एक्सरसाइज थ्री का बॉडमास क्वेश्चन नंबर टू तक पूरा क्वेश्चन बता दी हूँ, है ना? अब हम लोग को पढ़ना है एक्सरसाइज वन पॉइंट थ्री का ही क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है? अब देखो express the following in mathematical form mathematical form में हम लोग को जैसे ये मैथमेटिकल में लिखा हुआ है ना नंबर के फॉर्म में वैसे ही इसको हम लोग को मैथमेटिकल फॉर्म में कंप्लीट करना है मतलब बनाना है। ये भी बॉडमास रूल ही है और उसको सॉल्व भी करके दिखाना है। जैसे हम लोग इसको सॉल्व किए थे, वैसे ही पहले इसको हम लोग को ऐसे लिखना है, इसको इस टाइप के फॉर्म में लिखना है मैथमेटिकल फॉर्म में, और उसका आंसर बताना है। तो जैसे क्वेश्चन नंबर वन में क्या लिखा है twenty four is added to fifteen twenty four को ऐड कर रहे हैं फिफ्टीन से और फिफ्टीन को डिवाइड कर रहे हैं थ्री से। तो उसको कैसे लिखेंगे देखो देखो twenty twenty four is question number three का ए, ये वाला twenty four is added to fifteen divided by three. तो देखो ट्वेंटी फोर को ऐड कर रहे हैं किससे, जो कि फिफ्टीन और फिफ्टीन को डिवाइड कर रहे हैं थ्री से। देखो फिफ्टीन को डिवाइड कर रहे हैं थ्री से तो थ्री से तो हमने लिख सकते हैं फिफ्टीन डिवाइडेड बाई थ्री और ऐड कर रहे हैं ट्वेंटी फोर तो लिख दिए। अब इसको हम लोग को सॉल्व भी करना है, ठीक है, वही बॉडमास से ही, बॉडमास से ही। तो सबसे पहले ब्रैकेट, तो ब्रैकेट सॉल्व करेंगे तो थ्री में से फिफ्टीन डिवाइड होगा तो फाइव आएगा और प्लस ट्वेंटी फोर का ट्वेंटी फोर, दोनों को ऐड कर दिया तो ट्वेंटी नाइन आ गया। सेम वैसे ही क्वेश्चन नंबर बी बनेगा, twenty is divided by four subtracted from sixteen. From बोल रहा है यानी कि सिक्सटीन पहले और फोर बाद में। फ्रॉम कभी भी आएगा तो जो फ्रॉम के बाद वाला नंबर है सिक्सटीन वो पहले आ जाएगा और उसके पहले वाला नंबर बाद में, ठीक है। यानी कि ये फोर से सिक्सटीन को माइनस करना है, फोर से सिक्सटीन को, तो सिक्सटीन फ्रॉम है इसीलिए याद रखना, फ्रॉम कभी भी रहेगा तो सिक्सटीन को पहले, कोई सा भी फ्रॉम के बाद वाला नंबर को पहले और उससे पहले वाले नंबर को बाद में। तो बोल रहा है फोर सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम सिक्सटीन, यानी कि सिक्सटीन को हम लोग फोर से माइनस कर दिए और ट्वेंटी को डिवाइड बोला था इसलिए ट्वेंटी को डिवाइड कर दिए। तो सबसे पहले बॉडमास में ब्रैकेट सॉल्व होता है इसलिए ये दोनों ब्रैकेट को सॉल्व किए, सिक्सटीन में से फोर माइनस किए तो ट्वेल्व आया। अब ट्वेल्व को अब ट्वेंटी से डिवाइड कर दिए तो हमारा आंसर क्या आया, फाइव अपॉन थ्री आया। अब क्वेश्चन नंबर सी देखते हैं। देखो द डिफरेंस ऑफ, डिफरेंस मतलब कि क्या होता है, minus, the difference of eight and four multiplied by twenty. बोल रहा है कि जो डिफरेंस ऑफ एट है, एटीन है, एटीन, एक मिनट, द डिफरेंस ऑफ, हाँ एट है, यहाँ एट है, ठीक है, the difference of eight and four multiplied by twenty, जो एट और फोर का डिफरेंस है, देखो इसको मत देखो ये गलत है, the difference of eight and four यानी कि एट और फोर का जो डिफरेंस है उसको बोल रहा है मल्टीप्लाई करो ट्वेंटी से, एट और फोर के डिफरेंस को मल्टीप्लाई करो ट्वेंटी से, यानी कि एट में से फोर माइनस होगा तो बॉडमास में सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व होता है इसलिए एट में से फोर माइनस के फोर आया और ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा एट्टी, ठीक है, तो ये हो जाएगा आंसर। तो the difference of eight and four multiplied by twenty तो एट्टी हो गया। सेम वैसे ही question number D, देखो नेगेटिव फोर मल्टीप्लाई, नेगेटिव मतलब क्या होता है? माइनस, तो बोल रहा है negative four multiply by negative ten, negative four को मल्टीप्लाई करो नेगेटिव टेन से, यही बोल रहा है क्वेश्चन। और बोल रहा है कि सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम और माइनस करो, फ्रॉम बोल रहा है यानी कि जितना भी इधर के फ्रॉम के बाद वाला नंबर है वो पहले आ जाएगा और उसके पहले वाला नंबर बाद में आ जाएगा। फ्रॉम है इसीलिए जो भी फ्रॉम के बाद वाला नंबर है, जो भी सेंटेंस है वो पहले आ जाएगा और उसके पहले वाला जो भी सेंटेंस है वो बाद में। इसीलिए positive eight, positive eighty, positive eighty यानी कि प्लस एट्टी, इसलिए एट्टी के आगे कोई सा भी साइन नहीं है, यानी कि positive eighty is multiplied by negative one, negative मतलब माइनस वन, नेगेटिव मतलब माइनस और वन का तो वन ही होता है। और सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम बोला था, इसीलिए जो भी पहले वाला सेंटेंस है वो बाद में आ गया। क्या बोला था? सब्ट्रैक्टेड से पहले negative four multiplied by negative ten, समझ गए? तो बॉडमास में सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व करते हैं, तो ब्रैकेट सॉल्व कर लेते हैं एट्टी माइनस वन, यानी कि एट्टी को मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन से तो माइनस एट्टी आएगा, माइनस का माइनस, फिर ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, माइनस इंटू माइनस प्लस होता है, माइनस इंटू माइनस क्या होता है? प्लस, तो टेन फोर जा फोर्टी, तो प्लस फोर्टी आया, माइनस तो बाहर में ही था। अब ब्रैकेट ओपन करेंगे तो माइनस एट्टी में से प्लस माइनस तो माइनस ही होगा, यानी कि एट्टी में से फोर्टी को ऐड करेंगे। देखो इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, एक लाइन और, माइनस एट्टी ब्रैकेट ओपन करेंगे, अंदर में क्या है? प्लस है, अंदर में प्लस है, मैं बताई ना कि ब्रैकेट के अंदर में कुछ भी साइन नहीं है तो प्लस रहेगा, और ब्रैकेट के बाहर में माइनस है लेकिन इधर बीच में कोई भी साइन नहीं है मतलब मल्टीप्लाई, तो प्लस माइनस क्या होता है? माइनस फोर्टी, और माइनस माइनस क्या होता है? प्लस, इसलिए मैं एट्टी में फोर्टी को ऐड करूंगी तो क्या आएगा? वन एट्टी, और एट्टी बड़ा है और उसके सामने माइनस का साइन लगा है इसलिए माइनस। इसका आंसर क्या आ गया? वन हंड्रेड ट्वेंटी। अब डी के बाद क्वेश्चन नंबर ई देखते हैं। देखो six is E number, six is added to the sum of fifteen, six को बोल रहा है ऐड करने, किससे? सम मतलब क्या होता है? Plus, sum of fifteen and additive inverse, additive के बाद अगर इनवर्स लगा है, एडिटिव, एडिटिव मतलब तो ऐड होता है लेकिन इनवर्स लगा है इसलिए माइनस, एडिटिव इनवर्स है यानी कि प्लस माइनस ब्रैकेट में, ठीक है, एडिटिव का ऐड इनवर्स का माइनस यानी कि एडिटिव का उल्टा, इनवर्स ऑफ ट्वेंटी। तो देखो सिक्स को ऐड करो बोल रहा था, लिख दी मैं सिक्स को ऐड करने, है ना, और बोल रहा था कि फिफ्टीन जो है फिफ्टीन एडिटिव इनवर्स यानी कि प्लस माइनस, एडिटिव इनवर्स मतलब कि प्लस माइनस ट्वेंटी, तो माइनस ट्वेंटी ब्रैकेट में, क्योंकि मैं बताई ना एडिटिव इनवर्स प्लस बाहर में और इनवर्स है इसलिए ब्रैकेट अंदर में, ब्रैकेट के अंदर में माइनस और जो भी नंबर है वो, ठीक है, तो वही चीज यहाँ है। अब ब्रैकेट सॉल्व करते हैं तो प्लस माइनस माइनस होगा, तो फिफ्टीन में से ट्वेंटी माइनस होगा तो क्या आएगा? फाइव आएगा, और बड़ा वाला नंबर कौन सा है? ट्वेंटी, और उसके सामने कौन सा साइन है? माइनस, इसलिए यहाँ भी माइनस आ गया और प्लस का प्लस। माइनस फाइव में से प्लस सिक्स यानी कि प्लस माइनस माइनस होगा, यानी कि फाइव में से सिक्स माइनस होगा तो वन आएगा, पॉजिटिव वन आया, प्लस वन आया, क्यों आया पॉजिटिव वन? क्योंकि सिक्स बड़ा है और सिक्स के सामने प्लस का साइन लगा है इसीलिए।
अब देखो question number F four is divided by the difference between ten and six four को डिवाइड करो बोल रहा है। डिफरेंस डिफरेंस मतलब क्या होता है? माइनस किसके किसके डिफरेंस से? टेन एंड सिक्स तो टेन एंड सिक्स के डिफरेंस से। तो फोर को डिवाइड करना है टेन और सिक्स के डिफरेंस से, इसीलिए हम लोग दोनों के डिफरेंस से बोला है, इसलिए ब्रैकेट लगा दिए हैं। अब बॉडमास में सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व होता है, इसलिए टेन में से सिक्स माइनस किए तो फोर आया और दोनों को डिवाइड कर दिए तो वन आया। सेम वैसे ही question number G the additive inverse additive inverse मतलब कि प्लस फिर कोई सा भी नंबर तो एडिटिव इनवर्स ऑफ़ फिफ्टीन यानी कि एडिटिव इनवर्स ऑफ़ फिफ्टीन ऐसे लिखेंगे ना? Is multiplied by the sum of देखो एडिटिव इनवर्स वैसे लिखी हूँ मैं, यहाँ प्लस लिखने का कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि सबसे सामने में है तो प्लस तो यहाँ है ही, हम लोग कुछ नहीं नंबर यानी कि प्लस है, इसलिए मैं प्लस नहीं लिखी हूँ, लिखना चाहो तो लिख भी सकते हो। तो मल्टीप्लाइड देखो multiplied by the sum of sum यानी कि प्लस आ गया सम ऑफ़ किसका किसका? ट्वेल्व एंड एडिटिव इनवर्स इसलिए प्लस माइनस फिर से ब्रैकेट के अंदर लगा है जैसे इसमें था। एडिटिव इनवर्स ऑफ़ फोर्टी टू पहले ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, इसलिए प्लस माइनस माइनस हो गया, फिर ब्रैकेट सॉल्व करेंगे। ट्वेल्व में से फोर्टी टू माइनस होगा तो minus thirty two minus thirty आएगा। माइनस इसलिए लगा क्योंकि फोर्टी बड़ा नंबर है, ग्रेटर नंबर है, उसके सामने माइनस लगा है। अब मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस माइनस तो प्लस हो गया, फिफ्टीन में से थर्टी को मल्टीप्लाई करेंगे तो one hundred forty, one sorry, four hundred fifty आएगा। अब मैं जी तक बता दी हूँ, आप लोगों को question number H I J बनाना है, ठीक है? कौन कौन सा बनाना है? Question number H I J ये तीन होमवर्क है आप लोगों का, ठीक है? तो दो तीन बार अच्छे से पहले देख लेना जो मैं समझाई हूँ, उसके बाद क्वेश्चन नंबर एच आई और जे को होमवर्क है, आप लोग सेंड करोगे, ठीक है? अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, ये लास्ट है, एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है? देखो write down all integer between minus eighteen and minus twenty five. Integer किसको बोलते हैं? नंबर को बोलते हैं, जितना भी पॉजिटिव और नेगेटिव नंबर है, मतलब जितना भी प्लस वाला नंबर है और जितना भी माइनस वाला नंबर है, ज़ीरो को मिला करके, ज़ीरो इंक्लूडेड है, वो क्या होता है? इंटीजर। अब क्वेश्चन नंबर फोर में ए नंबर क्या बोल रहा है? All all the integer between minus eighteen and twenty five. Between मतलब बीच में, यानी कि माइनस एट्टीन से माइनस ट्वेंटी फाइव के बीच में जितना भी इंटीजर है उसको लिख दो। तो एट्टीन के बाद कौन सा नंबर आता है? माइनस नाइनटीन, माइनस एट्टीन, इसलिए minus nineteen, minus twenty, minus twenty one, minus twenty two, minus twenty three, minus twenty four. उसके बाद तो माइनस ट्वेंटी फाइव है, तो माइनस एट्टीन से माइनस ट्वेंटी फाइव के बीच का नंबर कितना ये आ गया हमारा। अब वैसे ही बी नंबर क्या बोलता है? ऑल नेगेटिव, नेगेटिव मतलब कि minus, all negative integer greater than three and less than three, मतलब कि जितना भी इंटीजर नंबर लोगे माइनस वाला, वो थ्री से बड़ा भी होना चाहिए और छोटा भी होना चाहिए, मतलब ग्रेटर भी होना चाहिए और लेस भी। तो थ्री से ग्रेटर कौन कौन सा नंबर है? Minus two minus one.
और ज़ीरो थ्री से बड़ा है ना माइनस टू माइनस वन और लेस भी है वन और टू देखो लेस भी हो गया, इसलिए माइनस वन माइनस नेगेटिव बोला था, ठीक है ऑल नेगेटिव इसलिए minus two minus one three के अंदर ही आ रहा है ज़ीरो भी, और लेस बोला था, और पॉजिटिव थ्री के अंदर बोला था माइनस थ्री से थ्री के अंदर बोला था, इसलिए माइनस थ्री के बाद माइनस टू माइनस वन और ज़ीरो और यहाँ पास प्लस वन और प्लस टू तो इसी नंबर को मैं यहाँ पास लिख दी हूँ, ठीक है, कैसे आया समझ में आ गया? अब देखो C number all positive integer positive मतलब कि plus all positive integer which are opposite in sign to the integer between minus five and zero minus five and zero यानी कि पॉजिटिव इंटीजर अपोजिट बोल रहा है पॉजिटिव का अपोजिट नेगेटिव है ना? तो देखो positive which are opposite sign to the integer between minus five and zero तो माइनस फाइव और ज़ीरो के बीच में जितना भी पॉजिटिव इंटीजर है पॉजिटिव मतलब प्लस तो ज़ीरो के बाद कौन सा नंबर आता है? वन टू थ्री फोर तो ये पॉजिटिव इंटीजर है ना, उसी को लिख दिया वन टू थ्री फोर क्योंकि बोला था ज़ीरो से फाइव के बीच में नंबर होना चाहिए। अब last number question number sorry question number D अब क्वेश्चन नंबर डी देखते हैं। देखो question number D all integer divisible by five divisible मतलब डिवाइड ऐसा इंटीजर लिखो जो फाइव से डिविजिबल हो डिवाइज हो जाए, किसके अंदर होना चाहिए लेकिन वो ज़ीरो से ट्वेंटी फाइव के अंदर, बीच में ऐसा नंबर लिखो जो फाइव से डिवाइड हो जाए। तो ज़ीरो के बाद, देखो, ज़ीरो के बाद में आता है number one, two, three, four, बहुत सारा नंबर आता है, लेकिन फाइव से तो वन डिवाइड नहीं होगा, टू भी डिवाइड नहीं होगा, थ्री भी डिवाइड नहीं होगा तो फाइव फाइव से फाइव ही डिवाइड होगा, टेन डिवाइड होगा, फाइव टू जा टेन, फाइव से फिफ्टीन डिवाइड होगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव से ट्वेंटी डिवाइड होगा, फाइव फोर जा ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव। तो ज़ीरो से ट्वेंटी फाइव के बीच कौन कौन सा नंबर आएगा जो कि फाइव से डिवाइड हो जाए? तो कौन कौन सा नंबर है? Five, ten, fifteen, twenty five का टेबल लिख दिया ज़ीरो से ट्वेंटी फाइव के बीच में। ज़ीरो से ट्वेंटी फाइव के बीच में फाइव का टेबल लिख दिया तो ज़ीरो से ट्वेंटी फाइव के बीच में फाइव का टेबल क्या आएगा? फाइव वन जा फाइव फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी। तो वो ज़ीरो से ट्वेंटी फाइव के बीच में है ना, ज़ीरो से ट्वेंटी फाइव के बीच में है, उससे बाहर तो नहीं है कोई सा भी नंबर। अब एक लास्ट नंबर बचा है हमारा ई नंबर, उसको भी देख लेते हैं। देखो E number, all integer that leave a remainder one when divide by two and lie between. अब बोल रहा है कि ज़ीरो से टेन के बीच में ऐसा इंटीजर लिखो, मतलब ऐसा नंबर लिखो जो कि टू से डिवाइड हो जाए, जो टू से क्या हो जाए, डिवाइड हो, और डिवाइड करने में उसमें रिमाइंडर भी वन बचना चाहिए, रिमाइंडर बचना चाहिए, ठीक है। तो ज़ीरो से टेन के बीच में बोला है और जो कि टू से डिवाइड हो, तो टू से डिवाइड होने के लिए सबसे पहला नंबर ज़ीरो से टेन के बीच थ्री लेंगे। क्यों थ्री लेंगे? क्योंकि टू को हम लोग वन से डिवाइड नहीं कर पाएँगे, टू को टू से ही डिवाइड करेंगे तो तो पूरा डिवाइड हो जाएगा, टू को टू से ही डिवाइड करेंगे तो टू वन जा टू, रिमाइंडर तो ज़ीरो बच रहा है हम, जबकि रिमाइंडर हम लोग को क्या बचाना है, वन। तो सबसे पहला नंबर थ्री लेंगे जिसको हम लोग को टू से डिवाइड करना है, तो टू वन जा टू, तो रिमाइंडर वन आया ना। वैसे ही थ्री के बाद फाइव, क्योंकि टू को हम लोग फाइव से डिवाइड करेंगे, देखो टू को हम लोग अगर इसको फाइव को टू से डिवाइड करेंगे तो टू टू जा फोर, रिमाइंडर वन बचा। टू से डिवाइड किया रिमाइंडर भी वन बचा। वैसे ही सेवन को भी डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर वन बचेगा अगर टू से डिवाइड करेंगे। और टू को जब हम लोग नाइन से डिवाइड करेंगे तो भी रिमाइंडर वन बचेगा। और देखो थ्री से नाइन, ज़ीरो और टेन के अंदर ही है, नाइन के, नाइन अंदर है ना टेन के, और ज़ीरो के अंदर ही है थ्री। तो ज़ीरो से टेन के बीच में कौन कौन सा नंबर है जो कि टू से डिवाइड हो जाए लेकिन रिमाइंडर वन आए, वो कौन कौन सा नंबर है? थ्री फाइव सेवन नाइन। ये हो गया आंसर। अब हम लोग का एक्सरसाइज वन पॉइंट थ्री कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट डे हम लोग पढ़ेंगे क्वेश्चन चैप्टर टू। तो एक्सरसाइज हमारा जो चैप्टर वन कंप्लीट हुआ है, चैप्टर वन कौन सा था हमारा? The system of integer multiplication and division. ये वाला एक्सरसाइज 1.1, 1.2 और 1.3 कंप्लीट हो गया है। तो आप लोग 1.1 से 1.3 तक नोट सेंड करोगे और अगर इसमें कोई सा भी प्रॉब्लम है तो आप लोग पूछ सकते हो, ठीक है। और जितना भी मैं बताई हूँ उसको अच्छे से देख लेना, उसके बाद नोट में लिखना है और नहीं समझ में आया होगा तो पूछ लेना। और इस बार मैं इसको पूरा गर्मी छुट्टी में हम लोग सेवेंथ क्लास का, अगर स्कूल बंद भी हो जाता है, अभी गर्मी छुट्टी में तो बंद ही होगा समर वेकेशन, तो भी से हम लोग इसको पूरा कंप्लीट करेंगे। इसीलिए सब्सक्राइब करके रखे रहना और जो बेल का आइकन रहता है ना, घंटी बने रहता है, उसको दबा देना, ताकि जो भी मैं डालूँगी आप लोगों का क्लास सेवेंथ का मैथ्स, तो आप लोग जो भी इंटरेस्टेड है, जो सब्सक्राइब करके रखे रहोगे तभी तो आप लोगों के पास पता चलेगा ना कि मैं कौन सा वीडियो डाली हूँ, तो आप लोग देख सकते हो, ठीक है। तो कर लेना और अपने अगर कोई जान पहचान वाले हैं तो उनके पास भी इसको शेयर कर सकते हो, ठीक है। मैं क्लास नाइन्थ का भी डालती हूँ, टेंथ का भी, एट्थ का भी और सेवेंथ का भी, फिजिक्स भी डालती हूँ। तो अगर आप लोगों के कोई फैमिली फ्रेंड व्रेंड होंगे तो उन लोगों के पास भी सेंड कर सकते हो, ठीक है। Thank you.